विल्कम फ्रेम्ट आज से किंप्वीर लेक्चर स्ूरीज बेश्व का इसंसे दोस्तों स्टाउड जो मैं कर रहा हूँ प्रोग्राइमि sen almost लिया है अगसर लाइग्ज्चर में यह सब बड़ा कॉंप्लिकेटेड होता है एक स्टूडेंट को समझने के लिए तो इन सब धियान में रखते हुए दोस्तों मैं यह लेक्चर लाया हूं और मैं कुछ ऐसे इसे सलेक्टिव टॉपिक्स लाओंगा जिससे की आपका पूरा सब्सक्राइब करें उसको समझने की कोशिश करें तो इससे आपका जो है रूट नहीं होगा तो इसलिए मैं सोच रहा हूं कि आपकी जो बेसिक्स को ही स्ट्रॉंग कर लिया जाए ताकि आप आप मोस्ट sold को टॉफ करें तो इसी से सिरिज को की आतर जो पहला टॉफिक्स या प्रो क्रोक्रामिंग सबसें हैं और विज्स करा मोण तो नाम संक्राइब टो नामिड्वेज्स दोत पहला कोशन अगर हम प्रोग्रामिंग लांगुज पढ़ रहा है तो पहला कोशन यहीं उड़ता कि यह हुटा क्या दिए तो हम अभी अभी जिस भासा में बात कर रहूं आप से ये भी इक भासा है हिंदी भासा इसको बोलते हैं इसी तरह कोई अधक समेलियान कोई बंगाली अपनी अपनी भासा में बात करता है को असमी भुचपूरी मैथली सब की अपनी अपनी भासा होती है जिससे वो अपने विचारों को प्रकट करता है उसी तरह कंप्यूटर की भी अपनी एक भासा होती है जिस पर एप्लिकेशन्स डेवलप किये जाते हैं और भी अन्य तरह क जिसे computer अब समझता है तो पहला question था programming language होता है वो clear हो गया अब programming language होता है clear हो गया लेकिन programming language कितने प्रकार के होते हैं और कौन-कौन से programming language है अभी अभी अब लेबल इन सब चीजों को discuss करते हैं दोस्तों टाइप सो programming language programming language basically दो प्रकार के होते हैं low level और high level low level language क्या होती है जिन भासाओं को computer समझता है यानी computer समझता का क्या मतलब है computer जो है सिर्फ और सिर्फ जीरो और की भासा को समझता और कुछ नहीं computer English language नहीं समझता यानि binary number को छोड़ करके कोई भी भासा नहीं समझता तो computer जो जीरो और वन की भासा को समझता वो लो लेवल लैंग्वेज है लाइक अगर हम computer में इसको अगर थोड़ा सा और describe करें तो ऐसे बोलता हूं कि अगर हमारे CPU है हमारा architecture computer जो है उनमें बहुत सारे hardware लगे होते हैं उन hardware का अपना कुछ functions होते हैं होते हैं लाइक अगर हम computer चालू करते हैं जाब तो देखते होंगे आपके green बत्ती जलती है कभी कोई भी पाती है इसे रख कुछ कॉपी करते हैं तो register में कॉपी होती है वह उसका रजिस्टर साडवेर में तो यह होता कैसे है तो जरूर डेफिनेटली कोई programming की होती है तभी तो होता है अगर रिमोट वाला रिमोट ले ले लिते हैं जिसे रिमोट हम जब रिमोट को दबाते हैं तो दरवाजा खुल जो कैसे होता है जरूर उसमें कुछ programming की होती है जो करता हो करने के लिए जो वह लेवल लेवेज चाथ अंतरका गतिए अब ल्एन लाइज मी दो पर करके होते हैं रहोतु ने упम सब्सक्राथ में अब क्या होती है य। अब राइनरी नंबर बाइनरी नंबर को समझती कंप्यूटर की पास्टती लो लैंग्वीज के इनतर कता आती है और इस लो लीवल लैंग्वेज में जो हाड़न के मैंनियूटर है क्या प्राइम फंक्षन इस टू ऑप्रेट मैंज एन मैनुपूलेट दा कंप्यूटिंग हाडवेर एन काम होता है और लो लेवल लैंग्वेज में होता है एक मशीन होती है एक चुट होती है मशीने मशीन से लैंग्वज उर समस्क्राइब करा सैंसे फिर विज्वा-ग्वेश्वी जो हम लोग चूर में चाहिए में बरेकोर प्रोगराम लिखते हैं तो हर भी क को ही का मैनेज करने के लिए लिए लाइक अभी मैंने बताया पहले कि लो लेवल लैंग्वेज मशीन समझती है और मशीन के जो हाड़वेर्स होती है हाड़वेर्स का अपना-पना फंक्शन होता है तो फंक्शन को कैसे हम डिफाइन करते हैं कि अगर मैं बटम दबाऊं तो जलती है तो लाइट जलने का काम जो होता है वह हम लोग लिखते हैं असेमवली लैंग्वेज में जो कोडिंग की जाती है वह वह सब्सक्राइब करते हाड़वेर्स को इसका डिफिनेशन देखे एन असेम्बली लैंग्वेज्ट इज़ा लो लेवल प्रोग्रामिंग लै है उसको सेंबली लेंगवेंज में हम लोग लिखते हैं और जो लिक इसमें जो हम लोग यूज करते हैं नेमोनिक्स करते हैं लास्टम इस ट्रम को डेटा को कौपी करना चाहते हैं एक हाडवेर डवाइस होता है च्टा था तो उस रजिस्टर में अगर हम लोग डेटा को कॉपी करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब में उसको लिखते हैं एमो भी तो एमोभी का काम क्या होता है इस यूज़ी लेंग्वेज फॉर कॉपिंग एंड मुविंग डेटा बिट्विन रजिस्टर सेंड मेमोरी लोकेश प्रोग्राम करते हैं डिवाइसेज को माइक्रो प्रोसेसर को और आधर भी प्रोग्रामेबल डिवाइस इतने भी हैं कम्यूटर के लेकिन अब कुश्यन होता है कि कम्प्यूटर तो मशीन भासा समझता वह उइंग्लिश तो समझता मैं मॉभी एडबल डि एस्ईओ बी त करता है मशीन लेंगवज में यहनि अगर मैं करने के लिए यह मूव करने के लिए अगर कोई कोड लिखता हूं यूज करके एपि किया जाता है कि ऐसेंबलर का काम क्या ओर क्लियर हो रही है कि सम्ट्र क्या होता है तो जो एसम्बली लेंग्विज को करके मशीन लेंग्विज में अधर करता है उसको एसेम्बलर बोलते है एन्हें सम्ञिटर तो कनबल्ड दो components और जो भी programmable devices है उनको प्रोग्राम करने के लिए जिस भासा का इस्तमाल करते हैं उसको assembly language करते हैं और assembly language नेमोनिक्स यूज करती है प्रोग्राम करने के लिए उसमें से ADD, MOV ये सब नेमोनिक्स का terms है अब terms बोले, word बोले, symbol बोले जो भी है इसको यूज करते हैं ये human के लिए थोड़ा आसान होता लिखना assembly language बट machine language में 01 वो काफे difficult होता है तो दोस्तो अभी तक हम समाच चुक है programming language क्या होता है low level language क्या होता है अब low level language दो परकार क्या होता है assembly और machine assembly हम समाच चुक है कि जो हमारे devices computer components जो programmable होते उसमें जो programming की होती है assembly language में करते हैं अब assembly language के बाद आती है terms machine level language तो machine level language भी वही चीज होती है machine language is a state of instruction executed directly by computer CPU computers के CPU द्वारा जो directly executable होती है machine level language होती है और हम जो assembly language को लिखते हैं उसी assembly language को यह machine level language में convert करने के बाद यह computer उसको execute करती है machine hardware में जो program करते हैं machine level language में convert हो जाती है तो यह पूरा क्लेर है कि machine level language क्या होती है machines को समझने की जो भासा होती है zero or one में यह podia इस लैंड में Selley language so convert के आजाती है machine level language में 0-1 में तो machine level language में हो जाती है और उसको computer समझ सकता है, computers को फिर execute करता है वो instructions को अब low level language और high level language से ज़्यादा question बनते हैं नहीं exams में बट वो मैं समझाने के लिए आपको इतना focus किया हूँ कि low level language क्या होती है और assembly language क्या होती है, assembler क्या होता है और machine level language क्या होता है, machine level language 0 or 1 होती है अब उसके अलाव जो exams में आते हैं कि high level language तो दोस्तो high level language क्या होती है जो human हम लोग समझते हैं, हम लोग अगर C, C++ में अगर आप थोड़ा बहुत भी जान रहे C, C++ अगर एक prime number find out करने के लिए C में अगर code लिखते हैं या फिर even और और number find out करने के लिए जो program लिखते हैं वो high level language में होती है कि human readable होती है more, वो human हम लोग ज्यादा उसको समझ सकते हैं तो जिस भासा को हम लोग समझते हैं, बेसिकली वो high level language होती है High level language, Fortron है, Cobol है, Prolog है, Pascal, C, C++, Java, Python, Visual Basic, Delphi, Perl, PHP, ECM, Script, Ruby, C Sharp यह सब high level language के परकार हैं तो इस series में इतना ही दोस्तों इसमें से ही question आते हैं कि high level language, अब जब भी question आए, exams में कि high level language क्या होती है, तो तुरंट दिमाग में लगाए कि हम लोग जो भासा में code करते हैं, हम लोग English language में code लिखते हैं हम लोग उसको समझ सकते हैं, हम लोग खुद लिखते हैं computer के लिए जो application develop करते हैं, जिस भासा में उसको high level language के अंतरगत आता है, और machine जो 0 or 1 की भासा में, 0 or 1 के language, 0 or 1 के format जो machine समझती है, machine level language होती है, और assembly language जो MOV, यह निमोनिक्स यूज़ करके जो coding की जाती है, डिवाइसेस के अंदर वो assembly language होती है, और low level language के अंदर machine level language और assembly language होती है, और high level तो मैं बता ही चुका, तो यह दोस्तों programming language में इतना ही और मुझे लगता है, इतना काफी है, इसमें अगर कोई चीज आपको doubt हो रही है, तो जरूर कमेंट करें, ताकि मैं इस चीज को और improve कर सकूँ, और आपके लिए कुछ अच्छे अच्छे concept और वीडियो ला सकूँ, तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, धन्यवाद नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं दोस्तों,